वंदे देव उमापतिं सुरगुरुं वंदे जगत् कारणम्। वंदे पन्नगभूषणं मृगधरं वंदे पशूनां पतिं। वंदे सूर्यशशाङ्कवनहिनयनम्। वंदे मुकुन्दप्रियं वंदे भक्तजनाश्रयंश्च वरदं। वंदे शिवं शङ्करम्। ॐ नमः साम्ब सदाशिवाय। ॐ नमः साम्ब सदाशिवाय। ॐ नमः साम्ब सदाशिवाय। एक बार फिर पुनः आपका हार्दिक स्वागत है शिव पुराण के महात्म्य में। और ये बीच में जो अंतराल रहा तो एक दुखद समाचार है कि हमारे जो बहन है, एक मौसेरी बहन, मौसा जी की लड़की, उसका देहावसान हुआ है और उसके कारण जो है ये हम पूरा परिवार शोक संतप्त है। और मैं शिव पुराण आरंभ करने से पहले सभी लोगों से ऐसी कामना करूँगा कि आप एक मिनट के लिए उनके आत्मा को सद्गति मिले, उसके लिए प्रार्थना करें, केवल एक मिनट के लिए। ॐ भूर्भुवस्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। ॐ भूर्भुवस्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। ॐ भूर्भुवस्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। ॐ शान्तिः शान्तिः शान्तिः।
ये जीवन चक्र है, ये जीवन लीला है जो अनवरत चलती रहती है कि जन्म और मरण का चक्र। जैसे कि भगवान कृष्ण ने भी गीता में कहा है, वासांसि जीर्णानि यथा विहाय नवानि गृह्णाति नरोपराणि यथा शरीराणि विहाय जीर्णा नन्यानि संयाति नवानि देहि। कि यह आत्मा निरंतर गतिमान है और ये स्थूल शरीर जो कि प्राण वायु से संचरित है, संचार कर रहा है, वह निर्बाध रूप से चलता रहता है और जो शरीर है, जहाँ जहाँ प्राण वायु गई तो यह शरीर हमारा मिट्टी हो जाता है और मिट्टी हो जाता है और ठीक उसी प्रकार से हमारी आत्मा इस पुराने वस्त्र को यानी शरीर को, पुराने शरीर को त्याग कर नए शरीर को धारण करती है। यह न जाने कितने सदियों से, सहस्र वर्षों से ऐसा चलता चला आ रहा है और जो सबसे बड़ा आधार है जीवन का, जीवन को सुधारने का मृत्यु के बाद, वो सबसे बड़ा आधार है कर्मों का आधार, कि हम अपने कर्म कैसे करें। कर्म हमारे अशुक्ला कृष्ण कर्म योगी के बताए गए हैं और समाज में जो कर्म बताए गए हैं वह पुण्य कमाने के लिए बताए गए हैं। पुण्य के आधार पर हमें अगला जन्म, कर्मों के आधार पर अगला जन्म निर्धारित होता है, जैसा कि गरुड़ पुराण में भी कहा गया है। गरुड़ पुराण का भी हम उल्लेख करेंगे, लेकिन अभी जो हमारा चल रहा है वाचन, श्रवण, संकीर्तन, वो शिव महापुराण का चल रहा है। तो शिव महापुराण में आज हमारा जो अध्याय है, शिव की लीला जो चल रही है, उस शिव की लीला में हमारा शिव विवाह के हम समीप हैं और हमारे चवालीसवां अध्याय पूर्ण हो चुका है और चवालीसवें अध्याय के बाद आज हमारा अध्याय होगा भगवान शिव का अपने परम सुंदर दिव्य रूप को प्रकट करना, मेना की प्रसन्नता और क्षमा प्रार्थना तथा पूर्वासनी स्त्रियों का शिव के रूप का दर्शन करके जन्म और जीवन को सफल बनाना। बोल शंकर भगवान की जय। ब्रह्मा जी उवाच, ब्रह्मा जी कहते हैं, नारद, इसी समय भगवान विष्णु से प्रेरित होकर तुम शीघ्र ही भगवान शंकर को अनुकूल बनाने के लिए उनके निकट गए। वहां जाकर देवताओं का कार्य सिद्ध करने की इच्छा से नाना प्रकार के नाना प्रकार के स्तोत्रों द्वारा तुमने रुद्रदेव को संतुष्ट किया। तुम्हारी बड़ी तुम्हारी बात सुनकर शंभु ने प्रसन्नता पूर्वक अद्भुत, उत्तम एवं दिव्य रूप धारण किया।
अद्भुत उत्तम एवं दिव्य रूप धारण कर लिया। ऐसा करके उन्होंने अपने दयालु स्वभाव का परिचय दिया। मुने, भगवान शंभु का वह स्वरूप कामदेव को भी, कामदेव से भी अधिक सुंदर था तथा लावण्य परम परम का परम आश्रय था। लावण्य का परम आश्रय था। उसका दर्शन करके तुम बड़े प्रसन्न हुए और उस स्थान पर गए जहाँ सबके साथ मेना विद्यमान थी। वहाँ पहुंचकर तुमने कहा, विशाल नेत्रों वाली मेने, भगवान शिव के उस सर्वोत्तम स्वरूप का, रूप का दर्शन करो। यह रूप बड़ा ही प्रकट बड़ा ही प्रकट करके उन्होंने करुणामय शिव ने तुम पर बड़ी ही कृपा की है। तुम्हारी यह बात सुनकर शैलराज की पत्नी मेना आश्चर्यचकित हो गई। उनके शिव, उन्होंने शिव के उस परम, परमानंददायक रूप का दर्शन किया, जो करोड़ों सूर्यों के समान तेजस्वी, सर्वांग सुंदर, विचित्र वस्त्रधारी तथा नाना प्रकार के आभूषणों से युक्त था। वह अत्यंत प्रसन्न, सुंदर, हास्य से सुशोभित, ललित, लावण्य लसित, मनोहर, गौरवपूर्ण, द्युतिमान तथा चंद्रलेखा से अलंकृत था। विष्णु आदि संपूर्ण देवता बड़े प्रेम से भगवान शिव की सेवा कर रहे थे। सूर्य देव ने छत्र लगा रखा था। चंद्रदेव मस्तक का मुकुट बनकर उनकी शोभा बढ़ा रहे थे। इन सब साधनों से भगवान शंकर सर्वथा रमणीय जान पड़ते थे। उनका वाहन भी अनेक प्रकार के विभूषणों से सुशोभित था। उन, उसकी महा महाशोभा का वर्णन नहीं हो सकता। गंगा और यमुना, गंगा और यमुना भगवान शिव को सुंदर चमर डुला रही थी और आठों सिद्धियाँ उनके आगे नृत्य कर रही थी। ऐसा मनोहारी दृश्य उस समय में भगवान विष्णु तथा इंद्र आदि सभी देवता अपने अपने वेश को भली भांति विभूषित करके पर्वतवासी भगवान शिव के साथ चल रहे थे। नाना रूपधारी शिव के गण खूब सज धज कर अत्यंत आनंदित हो शिव के आगे आगे चल रहे थे। सिद्ध उपदेवता, समस्त मुनि तथा अन्य देवता गण सब लोग भी महान सुख का अनु, अनुभव कर रहे थे। अत्यंत प्रसन्नता पूर्वक शिव के साथ यात्रा कर रहे थे। वे इस प्रकार देवता आदि सब लोग विवाह देखने के लिए उत्कंठित हो और खूब सज धज कर अपनी पत्नियों के साथ परब्रह्म शिव का यशोगान करते हुए जा रहे थे। विश्वावसु आदि गंधर्व अप्सराओं के साथ वो शंकर जी के उत्तम यश का गान करते हुए आगे आगे चल रहे थे। मुनि श्रेष्ठ महेश्वर के शैलराज के द्वार पर पहुँचने पर इस प्रकार वहाँ नाना प्रकार का महान उत्सव हो रहा था। मुनीश्वर उस समय में उस समय वहाँ परमात्मा शिव की जैसी शोभा बढ़ रही थी, उसका विशेष रूप से वर्णन करने में कौन समर्थ हो सकता है? उन्हें वैसे विलक्षण रूप में देखकर मेना क्षण भर के लिए चित्र लिखी सी रह गई। फिर बड़ी प्रसन्नता के साथ बोली, महेश्वर, मेरी पुत्री धन्य है जिसने भारी, बड़ा भारी तप किया है। उस तप के प्रभाव से आप और आप मेरे इस घर में पधारे। पहले जो मैंने आप शिव की अक्षम्य निंदा की है, उसे मेरी शिवा के स्वामी शिव आप क्षमा करें और इस समय पूर्णतः प्रसन्न हो जाइए। ब्रह्मा जी कहते हैं, नारद, इस प्रकार इस प्रकार चंद्रमौली भगवान शिव की स्तुति करती हुई शैलप्रिया मीना ने उन्हें हाथ जोड़कर प्रणाम किया, फिर वे लज्जित हो गई। इतने में ही बहुत सी पूर्वासनी स्त्रियाँ भगवान शिव के दर्शन की लालसा से अनेक प्रकार के काम छोड़कर वहाँ पहुँची, जो जैसी थी वैसी ही अस्त व्यस्त रूप में दौड़ आई। भगवान शंकर का वह मनोहर रूप देखकर वे उन पर मोहित हो गई। शिव के दर्शन से हर्ष को प्राप्त हो प्रेमपूर्ण हृदय वाली वे नारियाँ महेश्वर की उस मूर्ति को अपने मनोमंदिर में बैठाकर इस प्रकार बोली। पूर्ववासिनियों ने कहा, अहो भगवान, हिमवान के नगर में निवास करने वाले लोगों के नेत्र आज सफल हो गए। जिस जिस व्यक्ति ने जिस दिव्य रूप का दर्शन किया है, निश्चय ही उसका जन्म सार्थक हो गया। उसी का जन्म सफल है और उसकी सारी क्रियाएँ सफल हैं। जिसने संपूर्ण पापों का नाश करने वाले साक्षात शिव का दर्शन किया। पार्वती ने शिव के लिए जो तप किया है, उसके द्वारा उन्होंने अपना सारा मनोरथ सिद्ध कर लिया। शिव को पत्नी के रूप में पाकर, शिव को पति के रूप में पाकर ये शिवा धन्य और कृतकृत्य हो गई। यदि विधाता शिव और शिव की इस युगल जोड़ी को सानंद एक दूसरे से न मिला देते तो उनका सारा परिश्रम निष्फल हो जाता। उस उत्तम जोड़ी को मिलाकर ब्रह्मा जी ने बहुत अच्छा कार्य किया है। इससे सब, इससे सभी के कार्य सिद्ध और सार्थक सिद्ध हो जाएँगे। तपस्या के बिना मनुष्यों के लिए शिव का, शंभु का दर्शन भी दुर्लभ है। भगवान शंकर के दर्शन मात्र से ही सब लोग कृतार्थ हो गए। जो जो सर्वेश्वर गिरिजापति शंकर का दर्शन करते हैं, वे सारे पुरुष श्रेष्ठ और हम सारी स्त्रियाँ आज धन्य हैं।
ब्रह्मा जी उवाच, ब्रह्मा जी कहते हैं, नारद, ऐसी बात सुनकर उन स्त्रियों ने चंदन और अक्षत से शिव का पूजन किया और बड़े आदर से उनके ऊपर खीलों की वर्षा की। वे सब स्त्रियों, स्त्रियाँ मेना के साथ उत्सुक होकर हो रही थी और मेना और गिरिराज के भूरी भाग्य की सराहना करती रही। उन्हें स्त्रियों के मुख से वैसी शुभ बातें सुनकर विष्णु आदि सब देवताओं के साथ भगवान शिव को बड़ा हर्ष हुआ। इति श्री रेवा खंडे रुद्र संहिता तृतीय प्रकरण नाम आज पैंतालीसवां अध्याय हमारा पूर्ण हुआ। छियालीसवें अध्याय में कलम करेंगे मेना द्वारा द्वार पर भगवान शिव का परीक्षण, उनके रूप को देखकर संतोष का अनुभव, अन्य अन्य युवतियों द्वारा वर की प्रशंसा, पार्वती का अंबिका पूजन के लिए बाहर निकलना तथा देवताओं और भगवान शिव का उनके सुंदर रूप को देखकर प्रसन्न होना। बोल शंकर भगवान की जय, दीनों के नाथ की जय। कर्पूर गौरम करुणावतारम, कर्पूर गौरम करुणावतारम, संसार सारम भुजगेंद्रहारम, कर्पूर गौरम करुणावतारम, संसार सारम भुजगेंद्रहारम, सदा वसंतम हृदयारविंदे, सदा वसंतम हृदयारविंदे, भवं भवानी सहितं नमामि, भवं भवानी सहितं नमामि। बोल शंकर भगवान की जय।